नमस्कार आप देख रहा है happy news और मैं आपके साथ सुनिल चतरवेदी चलते हैं आज की खास कवर की ओर जिसके कारण किसानों के उपच का 90 प्रतिशत गल्ला उन्हीं वैपारीयों दौरा उन्हे पौने दामों में खरीद कर उन्हें लूटा जा रहा है शेस दस प्रितिशत उचित भाव से मंडी परशर में आ रहा है जिससे किसानों को आर्थिक शती पहुँच रही है ग्यापन में बताए कि कई बार सासन प्रसासन को अउगत कराने के बाद भी संबन में प्रसासन द्वारा कोई उस कारवाई नहीं की जा रही है जबकि किसी भी मंडी के बाहर अवायद वैपार नहीं चल रहा है फिर भी गुरसराय में क्यों चल रहा है उपजलादिकारी ने संबन में मंडी सच्जु गुरसराय को तद्काल कारवाई करने के निर्तेश्तिय हैं ग्यापन देने वालों में विनोद व्यास सहीत कई लोग वैपारी सामिल रहें हो चुके हैं मंडी के अंदर माल भी नहीं आता है मंडी सुर्ण राजस की चुड़ी हो रही है और हम व्यापारियों के सामने प्रण रोजकार का संकट भी आ गया मंडी का अस्तुती कतम होने जा रहा है इस वालों में वालों के अधिया व्यापार करें सब्सक्राइए नहीं है लेकिन मंडी के बाहर कर रहे हैं हम लोग अंदर है सब्सक्राइब करेंगे तुरंट क्या नाम है आपका राम के समस्या को लेकर आप जुलाद कर गया है परसर में मंडी के बाहर अबेद रूप के गल्ला व्यापारी काम कर रहे हैं जिससे मंडी शुल की बाहरी च्छती होती है और अपकारी उपर से हम लोगों पर गबाव डालते हैं कि मंडी शुल को घट रहा है घट जिए राज बाहर चुरी होती है मंडी के अंदर 10% माल आ रहा है 90% बाहर चुछा है इस वजह से मंडी शुल को चुरी होनी भेहिंकर भारी करोड़ों रोपे की चुरी है